हेलो। हाँ क्या कर रहे हो? यार ये बताओ मेरी आवाज़ आपके पास किस तरीके से आ रही है?
तो गाइज कैसे हैं आप लोग? हमेशा की तरह आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज का जो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि गाइज आज हमारे पास बोट की तरफ से एक इंटरेस्टिंग सा हेडफोन है जिसका नाम है दोस्तों boAt Rockerz 430। गाइस इसे मैंने फ्लिपकार्ट से फर्स्ट सेल में परचेस कर लिया था 1200 में। और गाइस 1200 में इस हेडफोन में आपको काफी बढ़िया वाले फीचर देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको 40 आवर का प्ले टाइम देखने को मिलता है, 40 मिली सेकंड Low Latency के साथ गेमिंग मोड मिलता है, ब्लूटूथ का एकदम लेटेस्ट वर्जन देखने को मिलता है Bluetooth v5.4। और दोस्तों कॉलिंग के लिए इसमें आपको ENx Technology भी देखने को मिल जाती है। गाइस बॉक्स को अनबॉक्स करेंगे, सारे फीचर हमेशा की तरह आपको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, फुल्ली टेस्टिंग के साथ इस हेडफोन का रिव्यू करेंगे और गाइस अपना एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आप इसे लेने की सोच रहे हो तो दोस्तों इस वाली वीडियो को देख के आपके सारे कंफ्यूजन ऑलमोस्ट दूर हो जाएंगे। तो गाइस वीडियो में लास्ट तक जरूर बन रही है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों एक लाइक तो जरूर कर देना। तो गाइस पहले बॉक्स को देख लेते हैं। बॉक्स दोस्तों हमारा कुछ इस तरीके का मिलने वाला है। सामने की तरफ आपको बोट की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और गाइस यहाँ पे इन्होंने कुछ की हाईलाइट मेंशन कर रखे हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूं। इसमें आपको 40 mm के ड्राइवर देखने को मिलते हैं विद बोट सिग्नेचर साउंड। इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कुछ की हाईलाइट मेंशन कर रखे हैं और दोस्तों बैक साइड में भी इन्होंने कुछ की हाईलाइट मेंशन कर रखे हैं, सारे वीडियो में कवर कर दूंगा। और गाइस बॉक्स को जब मैंने अनबॉक्स किया तो दोस्तों बॉक्स के अंदर मुझे कुछ डॉक्यूमेंटेशन मिल गया था, जैसे कि दोस्तों आपको एक यूजर मैनुअल देखने को मिलता है, एक आपको one year manufacture warranty card मिल जाता है। इस वाले क्यूआर कोड को स्कैन करके दोस्तों आप अपनी वारंटी क्लेम कर पाएंगे। कुछ स्टिकर वगैरह भी देखने को मिल जाते हैं बोट की तरफ से। और गाइस एक आपको टाइप सी इंटरफेस के साथ चार्जिंग केबल देखने को मिलता है। केबल की क्वालिटी दोस्तों मुझे बढ़िया लगी है। एक आपको मिल जाता है ऑक्स केबल 3.5 mm जैक के साथ। और दोस्तों ऑक्स केबल की क्वालिटी मुझे काफी बढ़िया लगी है। और दोस्तों ऑक्स केबल इन्होंने काफी लंबा दे रखा है, तो दोस्तों काफी डिस्टेंस से आप अपने हेडफोन को यूज कर पाएंगे। तो गाइज अब बात कर लेते हैं अपने मेन प्रोडक्ट के बारे में। सबसे पहले दोस्तों इसकी बिल्ड और डिजाइन की बात करूं तो दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में इसका जो डिजाइन है ना वो मुझे काफी बढ़िया लगा है। फुल्ली फोल्डेबल डिजाइन के साथ ये हेडफोन आपको मिल जाता है। और गाइज लाइट वेट काफी ज्यादा है, अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपको कोई भी इश्यू नहीं आएगा। गाइज बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो दोस्तों फुल्ली प्लास्टिक बिल्ड के साथ ये हेडफोन आपको मिल जाता है। और गाइज हेडफोन में इन्होंने जो प्लास्टिक यूज करी है ना वो भी मुझे काफी अच्छी क्वालिटी की लग रही है। और दोस्तों इस हेडफोन की आप लेंथ कम ज्यादा भी कर पाएंगे। गाइज यहाँ पे इन्होंने मेटल का यूज किया है, अगर आप इसे बेंड कर रहे हो ना तो दोस्तों ये टूटने वाला बिल्कुल भी नहीं है। गाइज यहाँ पे आपको बोट की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और गाइज इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने जो कुशन यूज किया है वो मुझे काफी ज्यादा सॉफ्ट लगा है। इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे भी इन्होंने जो कुशन यूज किया है वो भी मुझे काफी ज्यादा सॉफ्ट लगा है। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपके कानों में दर्द वगैरह बिल्कुल भी नहीं होगा।
इस साइड आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कुछ बटन्स वगैरह भी लगाए हैं, जैसे कि दोस्तों एक आपको मल्टी फंक्शन बटन देखने को मिलता है, वॉल्यूम को अप डाउन कर पाएंगे, और दोस्तों एक आपको स्विच ऑन स्विच ऑफ करने का बटन देखने को मिल जाता है, एक लाइट इंडिकेटर लगाया है, टाइप सी इंटरफेस के साथ चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है, एक आपको मिल जाता है ऑक्स केबल पोर्ट, और दोस्तों यहाँ पे इन्होंने माइक्रोफोन लगाया है। गाइज इस प्राइस सेगमेंट में इसकी जो बिल्ड और डिजाइन है ना वो मुझे काफी बढ़िया लगी है। और गाइज इसके फिटिंग और कंफर्ट के बारे में बात करें तो दोस्तों ये हेडफोन मुझे कंफर्टेबल काफी ज्यादा लगा है। उसकी वजह है दोस्तों इसका वेट, वेट बहुत कम है, क्योंकि गाइज हेडफोन में इन्होंने जो प्लास्टिक यूज करी है ना वो मुझे काफी हल्की प्लास्टिक लग रही है। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज कर रहे हो जैसे ऑनलाइन क्लासेस के लिए, या दोस्तों लॉन्ग टर्म सॉन्ग सुनते हैं, गेमिंग करते हैं, तो गाइज आपके कानों में दर्द वगैरह बिल्कुल भी नहीं होगा। गाइज फिटिंग की बात करूं तो दोस्तों फिक्स भी काफी अच्छे से आपकी ईयर में हो जाता है। अगर आपसे कोई भी एक्टिविटी करते टाइम यूज कर रहे हो, जैसे वर्कआउट करते टाइम यूज कर रहे हो, रनिंग टाइम यूज कर रहे हो, तो दोस्तों आपके कानों से बिल्कुल भी गिरने वाला नहीं है। इसकी कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसमें आपको ब्लूटूथ का एकदम लेटेस्ट वर्जन देखने को मिलता है, ब्लूटूथ 5.4। बहुत जल्दी से आपके डिवाइस से ये हेडफोन पेयर हो जाता है। गाइज यहाँ पे आपको किसी भी तरीके का इशू नहीं आएगा। गाइज अब बात कर लेते हैं इसके गेमिंग क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों इसमें आपको 40 मिली सेकंड लो लेटेंसी के साथ डेडिकेटेड गेमिंग मोड भी मिलता है। गाइज गेमिंग का एक छोटा सा टेस्ट पहले मैं आपको करके दिखा देता हूं, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा इसमें आपको किस तरीके की लेटेंसी मिल रही है। फिर गाइज मैं अपना एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूंगा। और गाइज इसका गेमिंग मोड ऑन करने के लिए आपको पावर वाले बटन को टू बार जल्दी जल्दी से प्रेस करना है, आपका गेमिंग मोड ऑन हो जाएगा। तो गाइज गेमिंग टेस्ट देख के आपको कुछ तो आइडिया मिला होगा कि इसमें आपको किस तरीके की लेटेंसी मिल रही है। गाइज मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं तो दोस्तों इससे मैंने बीजीएमआई के बहुत सारे गेम्स प्ले करे थे। मुझे गाइज ऐसा लग रहा है इसमें आपको 40 टू 50 मिली सेकंड लो लेटेंसी के साथ गेमिंग मोड मिलता है। तो दोस्तों कैजुअली गेमिंग करते हैं ना उसके लिए आप इसे डेफिनेटली परचेज कर सकते हो, बट गाइज प्रोफेशनली गेमिंग करते हैं ना उसके लिए मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, क्योंकि गाइज इसमें आपको माइनर सी लेटेंसी मिल रही है। बट गाइज अगर आप इसे ऑक्स केबल के साथ यूज करते हैं ना तो दोस्तों वहां पे आपको किसी भी तरीके की लेटेंसी नहीं मिलती है। गाइज अब बात कर लेते हैं इसके कॉलिंग क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था इसमें आपको एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन भी मिलता है। गाइज कॉलिंग का मैंने एक टेस्ट किया था आउटडोर में जाके, वो मैं आपको सुना देता हूं जिससे आपको आइडिया लग जाएगा इसके माइक्रोफोन स्पीकर किस तरीके से वर्क कर रहे हैं, और दोस्तों स्पेशली इसका जो एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन है ना वो किस तरीके से वर्क कर रहा है, वो भी आपको एक आइडिया लग जाएगा।
हेलो।
हेलो।
हाँ, क्या कर रहे हो?
कुछ नहीं, बताओ।
यार ये बताओ मेरी आवाज़ आपके पास किस तरीके से आ रही है?
सही आ रही है।
लाउड एंड क्लियर है?
हाँ है।
बोल रहा हूँ वो आपको अच्छे से समझ में आ रहा है?
हाँ समझ आ रहा है तुम।
मेरे पास एक हेडफोन है बोट का, मैं उसी से कॉलिंग कर रहा हूँ आपको, ठीक है?
अच्छा।
हाँ इसमें इन्वायरमेंटल नॉइज़ कैंसलेशन भी है, ठीक है? अभी मैं आउटडोर में खड़ा हूँ, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्राउड है, ठीक है? तो बैकग्राउंड की नॉइस आ रही है आपके पास कुछ?
नहीं ज़्यादा नहीं पता चल रहा है दस परसेंट कह सकते हैं।
ओनली टेन परसेंट
हाँ और पता भी नहीं चल रहा है कि आप हेडफोन से बात कर रहे हो।
चलो ठीक है, thank you.
इसके बैटरी बैकअप के बारे में बात करें तो दोस्तों हेडफोन में इन्होंने 400 mAh की बैटरी लगाई है, जो आपको अप्रॉक्स देने वाली है 40 आवर का प्ले टाइम। अगर आपसे 60 परसेंट वॉल्यूम पे सुन रहे हो तो, अगर आपसे 100 परसेंट वॉल्यूम पे सुन रहे हो तो दोस्तों वहां पे ये हेडफोन आपको ओनली 25 आवर का ही प्ले टाइम देता है। और गाइज आपका हेडफोन लगभग दो घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। तो गाइज अब बात कर लेते हैं इसके साउंड की क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों इस हेडफोन को मैं काफी टाइम से यूज भी कर रहा था, इससे मैंने बहुत सारे गाने सुने, वीडियो वगैरह भी देख रहा था। गाइज इसकी साउंड की क्वालिटी की बात करूं तो दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में इसकी जो साउंड की क्वालिटी है ना वो मुझे काफी बढ़िया लगी है। आप लोग एंजॉय करोगे इसकी साउंड की क्वालिटी को। वोकल्स दोस्तों एकदम क्लियर है, सिंगर की आवाज आपको एकदम क्लियरली सुनाई देती है। और गाइज बैकग्राउंड में जो इंस्ट्रूमेंट बजते हैं ना वो भी आपको एकदम क्लियरली सुनाई देते हैं। एक बात दोस्तों मुझे काफी अच्छी लगी है इस हेडफोन की, अगर आप इसे सुन रहे हो ना फुल वॉल्यूम पे तो दोस्तों वहां पे आपको किसी भी तरीके का डिस्टॉर्शन वगैरह सुनाई नहीं देता है। और गाइस इसकी आवाज शार्प है, सॉफ्ट है। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म यूज करोगे तो दोस्तों आपके कानों में किसी भी तरीके का इरिटेशन वगैरह महसूस नहीं होता है। और गाइस बेस क्वालिटी की बात करूं तो दोस्तों इसमें आपको 40 mm के बेस ड्राइवर देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस बेस म्यूजिक सुनना पसंद करते हो ना तो दोस्तों डेफिनेटली आप इसे परचेज कर सकते हो। बेस मुझे काफी बढ़िया लगा है, एकदम आपको थप थप वाला जो पंची टाइप का बेस होता है ना वो मिल जाता है। गाइस अब बात आती है बारह सौ रुपए के प्राइस पॉइंट में से आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ऑलमोस्ट सभी फीचर मैंने आपको अच्छे से बता दिए हैं, तो गाइस डिसीजन आप खुद से भी ले सकते हो कि आपको इसे लेना है या नहीं लेना है। अगर आपको मेरा ओपिनियन चाहिए तो दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में ये हेडफोन मुझे वैल्यू फॉर मनी लगा है। अगर आपका बजट दोस्तों हजार रुपए के आसपास है और कोई लाइट वेट हेडफोन लेना चाह रहे हो तो दोस्तों डेफिनेटली आप इसे परचेज कर सकते हो। तो गाइस यही था boAt Rockerz 430 headphone का unboxing review. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों एक लाइक तो जरूर कर देना। इसी तरीके का कंटेंट आगे भी आप देखना चाह रहे हो तो दोस्तों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और गाइस बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।